नमस्कार दोस्तों, स्वागत है फिर से एक नए वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जियो एयर फाइबर और JioAirfibre Plus के बारे में। कौन सा कनेक्शन बेस्ट है, किसमें ज़्यादा बेनिफिट है, किसमें ज़्यादा प्रॉब्लम आती है, किसमें नहीं आती है ज़्यादा प्रॉब्लम, कनेक्टिविटी किसमें कैसी रहती है और एम यू प्लस में कैसी रहती है एयर फाइबर प्लस में और एयर फाइबर में। तो इस वीडियो में इस चीज़ के बारे में डिस्कस करने वाला है। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए ताकि लोगों तक ये अच्छी इन्फॉर्मेशन पहुँच सके, ताकि उन लोगों को हेल्पफुल मिल सके इस कनेक्शन के बारे में जानने के लिए और एंटरटेनमेंट का मज़ा लेने के लिए। तो चलो शुरू करते हैं। तो ये जो कनेक्शन आप देख रहे हैं ये नॉर्मल कनेक्शन है, जो एयर फाइबर इसको बोलते हैं हम। एयर फाइबर मेन जो कनेक्शन ये है, ये जो आउटडोर यूनिट है, एक ये ई सिम फाइव जी नेटवर्क पे काम करता है। जो इसमें होता है कि ई सिम होता है इसमें, जिसमें फिजिकली नहीं होता बट एक सिस्टम के अकॉर्डिंग इसका एक नंबर होता है, उसके अकॉर्डिंग ये फाइव जी बेस्ड नेटवर्क पे ये काम करता है। तो आपके एरिया में अगर फाइव जी नेटवर्क है तो उसके ऊपर ये काम करता है। उसके बाद आता है ये M U plus, M U plus या JioAirfibre Plus जो कनेक्शन है, ये आप देख सकते हैं, ये जो विद एंटीना का है, ये वाला कनेक्शन है आपका, जो कि ये एंटीना काम करता है जो नियर बाई टावर से जि, उस टावर पे इनका एक एंटीना लगा होगा जिसे बोलते हैं ए सिक्स और इसका नाम है सी सिक्स। तो ये एक पर्टिकुलर एक, एक डायरेक्शन में काम करता है जिससे कि ये कनेक्ट होके आपको इंटरनेट प्रोवाइड कराता है। इंटरनेट से आपके टीवी चैनल्स और ओटीटी सारी चीज़ें आपको फैसिलिटीज मिलती है। तो इसमें से बेस्ट कौन सा है इस बारे में हम बात कर रहे हैं। तो देखिए एयर फाइबर जो है आपका वो जो नॉर्मल वाला इससे पहले जो दिखाया मैंने, जो मैंने इससे पहले दिखाया वो एयर फाइबर जो है नॉर्मल जिसे हम कहते हैं, वो कनेक्शन जो है कि हर एक बिल्डिंग पे अवेलेबल है, हर एक जगह अवेलेबल है। इंडिया के कोने कोने में भी, जहाँ पे फाइव जी के नेटवर्क अच्छे आ रहे हैं, जहाँ तहाँ तक जियो वालों ने लाइव कर दिया है उसे, वो हर एक जगह लग सकता है। बट ये जो कनेक्शन है ये एयर फाइबर प्लस, इसमें ऐसा नहीं है, इसका एक डायरेक्शन है पर्टिकुलर जो नियर बाय टावर पे इसे इनका ए सिक्स लगा होगा। ऊपर से इनको हाइट भी चाहिए उस बिल्डिंग की, ताकि वो जो टावर पे जो एंटीना लगा हुआ है इनका, उससे ये मैच कर सके, सिग्नल इससे वो रिसीव कर सके। तो इसको कम से कम तीन चार मंजिल का मकान चाहिए होता है। उसके बाद जियो वालों ने आपके अगर बिल्डिंग को लाइव कर रखा होगा तो ही ये आपको एयर फाइबर प्लस का कनेक्शन मिल जाएगा। तो दोनों में डिफरेंट ये है कि जो नॉर्मल वाला है वो हर एक बिल्डिंग के लिए है, बट ये पर्टिकुलर कुछ सिलेक्टेड बिल्डिंग के लिए है जिसपे इस, इनका ए सिक्स का नेटवर्क जा रहा है, बेस्ट जा रहा है, उस एरिया के आसपास है, उन्होंने मैपिंग कर रखी है, उस पर ही मिल पाएगा। तो ये वाला जो कनेक्शन है हर किसी कस्टमर को नहीं मिल पाएगा। मगर मैं अभी तक जो मैं मैंने जो इनका फीडबैक देखा है, जो एयर फाइबर प्लस का और एयर फाइबर का, दोनों में से बेस्ट तो अभी तक एयर फाइबर प्लस है। इसमें बेनिफिट मैं बता देता हूँ दोस्तों क्या क्या है। पहली बात, इन फ्यूचर अगर आपका कितनी भी स्पीड का अगर आपको प्लान चाहिए तो वो आपको एयर फाइबर प्लस में मिल जाएगा। चाहे आपको तीन सौ M B P S, पाँच सौ, वन जी बी पी एस तक की स्पीड आपको इसमें देखने को मिलती है। इसका प्लान आप ले सकते हो। इसमें एक चीज़ और है, खासियत की इसमें connectivity issue, fluctuation issue, disconnection issue आपको इसमें नहीं देखने को मिलेगी, क्योंकि ये एक डायरेक्शन पे काम करता है। सामने टावर से सिग्नल रिसीव करके एक अच्छा जो सिग्नल परसेंट होता है जो सिग्नल का, वो अच्छा क्वालिटी से रिसीव करके उसके बाद आपको इंटरनेट प्रोवाइड कराता है कैट सिक्स के थ्रू और आपके राउटर तक। तो जो इस टाइप की प्रॉब्लम जो आती है कनेक्टिविटी और डिस्कनेक्शन की जो प्रॉब्लम आती है आपको, वो एयर फाइबर नॉर्मल कनेक्शन में आती है। जो फाइव जी बेस्ड है वो उसमें इस टाइप की प्रॉब्लम ज़रूर आपको आती है, क्योंकि देखो वो एक टावर है और उसी टावर से हम मोबाइल फ़ोन भी चला रहे हैं और उसका वाईफाई नेटवर्क भी आप उसको यूज़ कर रहे हो आउटडोर यूनिट के थ्रू, तो बिल्कुल सेम है। तो कहीं ना कहीं जैसे फाइव जी में हम लोगों को फ्लक्चुएशन देखने को मिलती है फ़ोन में कि वो जब यूज़र्स ज़्यादा हो जाते हैं तो नेटवर्क थोड़ा सा स्लो हो जाता है, थोड़ा सा फ्लक्चुएशन होने लग जाता है, डिस्कनेक्शन भी होता है उसमें। तो वो तो नॉर्मल है कि फ़ोन में भी इस तरीके का होता है, तो हम लोग एयरप्लेन मोड पे डाल के उसको वापस से नेटवर्क को रिफ्रेश करके फिर से यूज़ करते हैं। तो उसी तरीके की प्रॉब्लम उसमें आती है, क्योंकि वो एक फाइव जी बेस्ड नेटवर्क है और फाइव जी वायरलेस नेटवर्क है वो, तो उसमें इसीलिए प्रॉब्लम आती है। बट जो एम एयर फाइबर प्लस है उसमें आपको इस टाइप की कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलता है। प्लस में मैं आपको उसमें और, और भी बेनिफिट्स बता देता हूँ, जैसे कि जैसे कि नॉर्मल जो एयर फाइबर का जो कनेक्शन है उसमें कंपनी ने स्प्लिटर तो अभी बंद कर रखा है कि अगर आपने पहला कनेक्शन लगवा रहे हैं आप पहला, तो आपको स्प्लिटर साथ में नहीं मिलेगा। जब उस बिल्डिंग के आसपास आगे पीछे जो भी कोई सेकंड कनेक्शन मतलब कनेक्शन के लिए बुकिंग करेगा तो वो सेकंड कनेक्शन बन के आएगा, फिर वहाँ पे स्प्लिटर लगता है। बट इसमें क्या है, एयर फाइबर प्लस वाले में आपको स्प्लिटर साथ में ही लगा के दिया जा रहा है आपके बिल्डिंग में, ताकि आपके ऊपर नीचे अगल बगल जिनको भी अगर एयर फाइबर का कनेक्शन चाहिए होगा तो उनको ईजिली मिल जाएगा। तो सबसे अच्छा रिजल्ट जो है अभी तक का, वो मैंने जो फीडबैक अभी तक कलेक्ट किया है वो एयर फाइबर प्लस का है, जो कि एक लाइक फाइबर कनेक्शन जो वायर्ड कनेक्शन होता है उस टाइप में इसका कस्टमर का फीडबैक है कि बहुत ही अच्छा चल रहा है, उस पर कुछ कोई कमी की अभी तक कोई कंप्लेन नहीं है, उसमें कंप्लेन नहीं है। तो एयर फाइबर में आपको ज़रूर मिलेगा देखने को कि थोड़ी बहुत प्रॉब्लम आती है कस्टमर को, बट जिनके एरिया में नेटवर्क फाइव जी की नेटवर्क की अच्छी खासी है कैपिंग तो उनको प्रॉब्लम नहीं आती है। मगर कुछ कुछ एरिया में कुछ कुछ कंप्लेनें हैं, उस पर भी कंपनी काम कर रही है। आए दिन फाइव जी के जो नए नए इंस्ट्रूमेंट है टावर पे वो लग रहे हैं। आप नियर बाई अपने टावर जियो टावर पे देख सकते हैं, उसमें दो टाइप के फाइव जी के जो आउटडोर है उनके लगने शुरू हो गए हैं। एक तो पहले जो लगा था वो, उसके बाद एक और यूनिट उनका लगना शुरू हो गया है, ताकि एयर फाइबर के जो कनेक्शन ये लोग प्रोवाइड करा रहे हैं उसको उसमें हेल्पफुल मिले, उन उसमें कोई प्रॉब्लम ना आए कस्टमर को, तो इन्होंने एक नेटवर्क टीम भी बैठा रखी है जो इस पर काम कर रही है। तो इस वीडियो में इतना ही। मैंने आपको बताया कि बेस्ट क्या है। बेस्ट आपकी बिल्डिंग पे अगर ये एम यू प्लस शो कर रहा है, जियो एयर फाइबर प्लस, तो आप प्लीज़ इसको बुक कराइए, और अगर नहीं तो फिर एयर फाइबर कराइए, उसमें भी इतनी ज़्यादा कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो उसमें बस वही होता है कि थोड़ा सा डिस्कनेक्शन जो होता है और या फिर स्लो स्पीड होता है वो यूजर्स बढ़ने के कारण होता है, वो भी कुछ टाइम के लिए होता है, बट कंपनी उस पर काम कर रही है। तो प्लीज़ चैनल पर बने लिए लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में, कुछ नई जानकारी लेके आऊँगा। अभी काफ़ी दिनों से गायब था, मगर अभी लगातार वीडियो आएंगे और नई नई जानकारी आएगी। नमस्कार।